सब्सक्राइब कीजिए वैदिक ज्योतिष चैनल को और साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय संतोषी माँ। दोस्तों, स्वागत है आपका वैदिक ज्योतिष में। जानते हैं आज क्या कहती है आपकी राशियाँ, कैसा रहेगा आपका दिन। शुरुआत करते हैं आज के सुविचार से।
सब कुछ करो मगर किसी की बुराई मत करो, क्योंकि बुराई आपको भी बुरा बना देती है। गलत व्यक्ति कितना भी मीठा बोले, एक दिन आपके लिए बीमारी बन जाएगा। अच्छा व्यक्ति कितना भी कड़वा लगे, एक दिन औषधि बनकर काम आएगा। बहुत अच्छा होना भी कभी कभी अच्छा नहीं होता, क्योंकि पता नहीं चलता कि लोग आपकी कद्र कर रहे हैं या इस्तेमाल।
आज का पंचांग 14 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार, आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि दोपहर 11:24 तक रहेगी। इसके उपरांत प्रतिपदा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। हस्त नामक नक्षत्र शाम 4:24 तक रहेगी। इसके उपरांत चित्रा नामक नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगी। आज का राहु काल अर्थात दिन का सबसे अशुभ समय सुबह 9:19 से 10:46 तक रहेगा। आज का अभिजीत मुहूर्त अर्थात दिन का सबसे शुभ समय सुबह 11:49 से 12:36 तक रहेगा। आज चंद्रमा कन्या राशि पर 15 अक्टूबर सुबह 5:21 तक रहेगी। इसके उपरांत तुला राशि पर संचार करेगी और आज सूर्य कन्या राशि पर रहेंगी। आज लगने जा रहा है सूर्य ग्रहण। हिंदू पंचांग के गणना के मुताबिक साल का दूसरा और आखिरी सूर्य ग्रहण 14 अक्टूबर यानी आज लगेगा। भारतीय समय के अनुसार यह सूर्य ग्रहण आज रात 8:34 से प्रारंभ हो जाएगा, जिसका समापन मध्य रात्रि को 2:25 पर होगा। यह सूर्य ग्रहण वलयाकार में होगा, जिसमें आसमान में सूर्य एक रिंग यानी अंगूठी के आकार में नजर आएगा, जिस कारण से रिंग ऑफ फायर भी कहा जा सकता है। ये सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा। ऐसे में यह ग्रहण उत्तरी अमेरिका साइड इत्यादि जगहों में दिखाई देगा, भारत में नहीं। सूतक काल मान्य होगा कि नहीं? बता दें कि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण की सूतक काल की अवधि भिन्न भिन्न होती है। जहां सूर्य ग्रहण की सूतक काल 12 घंटे का होता है, तो चंद्र ग्रहण का सूतक काल 9 घंटे का होता है। साल का दूसरा और आखिरी सूर्य ग्रहण भारत में नहीं नजर आएगा, ऐसे में सूतक काल मान्य नहीं होगा।
मिथुन राशि 14 अक्टूबर 2023 दिन शनिवार। आज आप हर किसी पर विश्वास करने के मूड में रहेंगे। इसका नुकसान यह है कि आप किसी ऐसे आदमी के साथ भी अपनी बातें साझी कर सकते हैं जो दिल से आपका भला नहीं चाहता। इसीलिए पहले इस आदमियों के बारे में सही से छानबीन कर ली। अगर आप पिछले कुछ समय से कार्यस्थल या घर पर किसी की बातों से असहमत है तो आज दोस्ती का हाथ बढ़ाने के लिए अच्छा समय है। आज अचानक से कोई ऐसी घटना घट सकती है जिसके आपने कल्पना भी नहीं की थी। साथ ही मीडिया तथा संपर्क सूत्रों के माध्यम से भी आपको विशेष उपलब्धि मिलने वाली है। भविष्य से संबंधित किसी गतिविधियों में निवेश करने का अनुकूल समय है। बातों को गहराई से समझने का समय है। समस्याओं से दूर ना भागें, उनका सामना करें। आपसे जुड़े व्यक्ति आपके जीवन में सुधार करेंगे। जिन बातों का डर है उनका सामना करने का हौसला बढ़ेगा। नकारात्मकता से बचना होगा। वर्तमान से जुड़ी हर एक घटना पर ध्यान दें। कार्य से जुड़ी हर एक बात वक्त पर पूरी होगी। पार्टनर से विवाद हो सकता है। पार्टनर की बातों पर ध्यान दें और लोगों में पार्टनर की बातों पर ध्यान दें और खुद में बदलाव करेंगी। विवाद दूर हो सकता है। सावधानियां। दोपहर बाद कोई विवादित स्थिति बनेगी। अपने व्यक्तिगत मामलों में पड़ोसियों और मित्रों का हस्तक्षेप न होने दें। कोई भी योजना बनाते समय अपने निर्णय को ही प्राथमिकता दें। किसी दोस्त या रिश्तेदार का अपनी वादे से मुकर जाना आपको परेशान करेगा। बात करते हैं लव लाइफ की। वैवाहिक जीवन सुखद और व्यवस्थित रहेगा। प्रेम संबंधों में मधुरता रहने से मन प्रफुल्लित रहेगा। आप अपने रिश्ते को जांचकर कुछ मर्यादित सीमाएं बांधने के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। आज आपको यह महसूस हो जाएगा कि आप अपनी क्षमता से अधिक देते रहे हैं, फिर भी आपका पार्टनर आपसे संतुष्ट नहीं है। दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। इन मांगों पर सीमा लगाने से आपके रिश्ते में मजबूती ही आएगी और इससे आपके रिश्ते को ऐसा नया रूप मिलेगा जिससे आप और आपके पार्टनर दोनों को ही अधिक राहत महसूस होगी। बात करते हैं करियर की। प्रतिभा पर ध्यान केंद्रित करने और अपनी कमजोरियों के बारे में चिंता ना करने का है। यह आपके लिए जीत का युग है। आप अपनी रणनीति के साथ दृढ़ हैं और अपने शब्दों के साथ अत्यंत सटीक रहेंगे। आपको पैतृक संपत्ति से या अपने अत्यधिक धन लाभ हो सकता है। अधिक मैत्रिक लेन देन में शामिल किसी पर भी भरोसा न करें और सावधान रहें। कारोबार में लाभ की संभावना बनी हुई है। मेहनत के अच्छे परिणाम मिलेंगे तथा सबके बीच आपकी छवि और प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी। पार्टनरशिप करते समय भावुकता में लिया गया निर्णय गलत साबित हो सकता है। बात करते हैं सेहत की। आपको आज अपनी शारीरिक शक्ति की परीक्षा नहीं देनी चाहिए, लेकिन आपकी गर्दन और कमर में हल्का दर्द महसूस हो सकता है जिसको पहले कभी कोई चोट लगी होगी। यह गठिया बाय से परेशान व्यक्तियों को ज़्यादा तकलीफ महसूस हो सकती है, इसलिए आज कोई अधिक शारीरिक मेहनत वाला काम ना करें। आज आपको आराम करना चाहिए। आप हल्का फुल्का योग कर सकते हैं, लेकिन आपको ऐसा किसी ऐसा किसी प्रशिक्षित की देखरेख में ही करना चाहिए। आज का उपाय, आज आप शनि भगवान जी की पूजा करें और नारियल चढ़ाएं, शुभ रहेगा।
दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें। आपका दिन शुभ हो।